आज की वीडियो का टॉपिक है Common multiples. कॉमन मतलब होता है सेम और multiples मतलब होता है गुणक। अगर आप लोगों ने मेरा इससे पहले वाला वीडियो देख लिया होगा तो क्योंकि उसमें मैंने multiples को डिस्कस किया था तो ये कॉन्सेप्ट थोड़ा और समझने में इजी हो जाएगा। और अगर नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उसको फटाफट से देख लो। तो चलिए पहले थोड़ा सा multiples को जान लेते हैं। उसके लिए अगर हम टू को लेते हैं, मान लो क्वेश्चन है कहीं पे write the multiples of two, तो उसका आंसर कैसे होगा? What should be the multiple for two? तो आंसर है कि multiple of two is equals to two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन एंड सो ऑन। मतलब इस तरह से जितना दूर तक जा सको चले जाते हैं। मान लो write the six multiple of two, ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो उसमें टू का टेबल सिक्स तक करेंगे, है ना। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन एंड टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। तो वही पूरा नंबर जितना आया है मल्टीप्लाई कर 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 वही हो गया उस टू का multiples. अगर किसी क्वेश्चन में आता है राइट द ट्वेल्व multiples of to, तो इसमें भी सेम वे है, टू का टेबल ट्वेल्व टाइम तक पढ़ेंगे और फिर वही सारा नंबर हो गया multiple ऑफ टू। ये तो हुआ multiples का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। आज का टॉपिक जो है Common multiples, चलिए उसको थोड़ा देखते हैं। Multiples that are common to two or more numbers are said to be common multiples. तो example number one, write the first four common multiples of two and three. इसको समझने के लिए पहले हम लोग दो ठो नंबर का multiples निकालेंगे। तो पहला है write the first twelve multiples of two और दूसरा है write the first ten multiples of three. तो first twelve multiples of two is two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू एंड टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर। इसी तरह the first ten multiples of three is three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन एंड थ्री टेन ज़ा थर्टी।
तो अब हम लोग दो और तीन का जो multiples आया है उसको देखते हैं। तो देखिए दोनों में ही सिक्स है, multiples ऑफ टू में भी सिक्स है, multiples ऑफ थ्री में भी सिक्स है। फिर थोड़ा दूर और चलने पे दोनों में भी ट्वेल्व सेम है, ऊपर में भी नीचे में भी, दोनों में एट्टीन भी सेम है, साथ ही साथ दोनों में ट्वेंटी फोर भी सेम है। तो ये जो चार नंबर आया है six, twelve, eighteen and twenty four, जो हो गया common multiples of two and three. ये तो हम लोग जानते हैं कि ये सारे नंबर्स जो है multiples ऑफ टू एंड थ्री तो है ही, क्योंकि उसी में से ना निकाल के लिया गया है इन सबको। लेकिन अगर हम अलग करके रखें सिर्फ सिक्स, ट्वेल्व, एट्टीन और ट्वेंटी फोर को, तो ये बन जाता है Common multiples. क्यों कॉमन? मतलब बोले थे हम कॉमन मतलब होता है सेम। तो दो और तीन के multiple जब हम लोग निकालते हैं, दोनों में जो जो नंबर सेम हो जाता है वो वो नंबर हो गया common multiples of two and three, या फिर ऑफ जिस नंबर का भी निकाल रहे हैं, मान लो सिक्स एंड सेवन का निकाल रहे हैं तो उसमें जो भी सिमिलर होगा, जो भी सेम होगा, जो भी कॉमन होगा, वही हो गया Common multiple. उम्मीद है यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब एग्जाम्पल नंबर टू को देखें। Write the first two common multiples of two, three, four and six. सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से देखना चाहिए क्योंकि आंसर उसी में छुपा हुआ रहता है। अगर हम लोग क्वेश्चन का मतलब अच्छी तरह से ना निकाल पाए, बढ़िया से ना समझ पाए, तो आंसर तो होगा ही नहीं। पहले क्वेश्चन में क्या था कि write the twelve multiples of two and ten multiples of three, ये सिर्फ multiples था। और अब क्या है दूसरा नंबर एग्जाम्पल में, write the first two common multiples, यानी कि खोजो दो ठो Common multiple. ठीक है, multiples तो कितना दूर तक भी हम लोग कर सकते हैं, उसका निकाल सकते हैं, लेकिन चाहिए क्या, दो ठो common multiple. So the solution is, सबसे पहले तो सबका multiple निकालेंगे, multiple of two, multiples of three, multiples of four and multiples of six. Multiples of two, चलो उसका टेबल करते हैं। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू एंड टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर। अब multiples of three, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर। Multiples of four, four one ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर।
अब आखिरी में multiples of six, six one ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। अब ये क्वेश्चन भी आता है मन में कि टू का या सब का ही हम लोग ट्वेंटी फोर तक ही टेबल क्यों पढ़े, उससे ज़्यादा क्यों नहीं पढ़े। इसमें भी कारण है कि दो ठो सिर्फ Common multiple निकालना है ना, तो अगर हम लोग इतना ही टेबल पढ़ते हैं तो दो ठो Common multiple निकल जाएगा। अगर नहीं निकलता तो फिर से और टेबल ऐड कर देते हैं, उसमें टू का और थोड़ा लेंथ बढ़ा देते हैं टेबल का, थ्री का भी, उसी तरह सबका। तो अब इन चारों नंबर्स के टू थ्री फोर सिक्स जो नंबर्स हैं, इन सब के multiples जो आए हैं हम लोगों के पास, उसमें देखो कुछ कुछ नंबर सेम है, चारों में मिलना चाहिए, चारों में, ठीक है। तो देखते हैं देखते हैं तो ट्वेल्व, ट्वेल्व जो है आ गया, ट्वेल्व देखो चारों में है, किसी में भी मिसिंग नहीं है। साथ ही ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर भी चारों में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लोगों को इन चारों नंबर के multiples में से दो ठो Common multiple मिल चुका है। वो कौन कौन है? ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर। क्यों ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर ही Common multiples होगा? क्योंकि ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर चारों में सेम है, मतलब चारों में आ रहा है, किसी में भी मिसिंग नहीं है। चारों में ट्वेल्व भी आते हैं और ट्वेंटी फोर भी आ रहा है। तो दो ठो पूछा था Common multiple और दो ठो आ गया। तो एग्जाम्पल टू का आंसर क्या होगा? The first two common multiples of two, three, four and six are twelve and twenty four. हो गया, यही हुआ आंसर। एक ट्रिक याद रखना कि Common multiples मतलब same numbers, common multiple equals to same numbers. ये ट्रिक याद रखोगे तो हमेशा के लिए याद रहेगा Common multiples होता क्या है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you on the next video. Thanks for watching.